आपके शरीर में वात और पित्त बढ़ने के लिए जितना इम्पोर्टेंट कॉज आपका खाना पीना होता है, उतना ही इम्पोर्टेंट कॉज आपकी मेंटल कंडीशन होती है। देखिए, आप यदि कोई व्यक्ति है वो बहुत टाइम टू टाइम खाना खाता है, बहुत ओबीडियंट है, रेगुलर एक्सरसाइज कर रहा है, सब कुछ टाइम टू टाइम कर रहा है, लेकिन उसको मेंटली रूप से टेंशन बहुत ज़्यादा है, ओवर थिंकिंग की प्रॉब्लम है। जो लोग हद से ज़्यादा डिसिप्लिन रहते हैं ना, उनको कई बार ओवर थिंकिंग की प्रॉब्लम होती है और उनको ओसीडी भी हो जाता है, है ना। उनको हर चीज़ बिल्कुल टाइम टू टाइम चाहिए, ज़रा सा भी कुछ फ्लेक्सिबल हुआ, ज़रा सा भी कुछ चेंज हुआ तो उनको प्रॉब्लम क्रिएट होती है और फिर वो उनके दिमाग में एक पूरा पैटर्न बन जाता है प्रॉब्लम्स का। तो जो लोग ओवर इस प्रकार से अपने मेंटल कंडीशन के ऊपर ध्यान नहीं देते ना, उनको शरीर के अंदर वात पित्त की प्रॉब्लम थोड़ी ज़्यादा होती है। अगर आपको बहुत ज़्यादा टेंशन है, आप लाख अपना खाना पीना सेट कर लो, लेकिन यदि आपका टेंशन कम नहीं हो रहा है ना, तो आपको हमेशा वात और पित्त की गड़बड़ी आएगी। यदि ओवर थिंकिंग की प्रॉब्लम है, दिमाग में कोई विचार हैं जो कंटिन्यूस चलते ही रहते हैं, पूरा एक गुबार बन जाता है आपके दिमाग के ऊपर, सोचते रहते हो, सोचना चालू ए पॉइंट से करते हो, फिर सोचते सोचते B C D X Y Z तक पहुँच जाते हो और बैठे रहते हो वहीं पर, ठीक है। बहुत देर बाद होश आता है कि अरे यार मैंने इतनी देर में पता नहीं क्या क्या सोच लिया। तो ये जो ओवर थिंकिंग की प्रॉब्लम है, इसकी वजह से भी आपके शरीर में वात का प्रकोप होता है और जब वात और पित्त बढ़ जाते हैं तो फिर आपके शरीर में बहुत सारी बीमारियों को पैदा कर देते हैं। ऐसे जिन लोगों को बहुत ज़्यादा निगेटिव थिंकिंग की प्रॉब्लम होती है, है ना, हर चीज़, मैंने कई लोगों को देखा है, वो घर से बाहर निकलते हैं, उनका दिमाग में पहला थॉट ये रहता है <clears throat> कि कहीं एक्सीडेंट तो नहीं हो जाएगा, कहीं ऐसा तो नहीं हो जाएगा, कोई घर से लेट आया, बच्चा बाहर गया हुआ था, स्कूल से आधा घंटा लेट हो गया, तो माँ के दिमाग में पहला थॉट ये नहीं आता कि बच्चा शायद कहीं खेलने में लग गया है, कहीं मस्ती कर रहा है। उल्टा थॉट आता है, हाय बच्चे को किसी ने किडनैप तो नहीं कर लिया, बच्चे का एक्सीडेंट तो नहीं हो गया। मैं ये नहीं बोल रही हूँ कि ऐसा नहीं होता है समाज में, डेफिनेटली समाज में हर तरीके से चीज़ें होती हैं और जो सच्चाई है, लेकिन जो आपका सोचने का पैटर्न है वो थोड़ा सा पॉजिटिव वे में होगा तो वो ज़्यादा अच्छा रहेगा। यदि इस प्रकार से आपका दिमाग ना तुरंत नेगेटिव चीज़ के ऊपर जाता है, दिमाग में ना चाहते हुए भी नेगेटिव विचार ज़्यादा चलते हैं कि किसी ने मेरे बारे में कुछ कह तो नहीं दिया, उसने मेरे बारे में कुछ कहा तो नहीं, उसने ऐसा तो नहीं किया, उसने वो नहीं किया, उसने ये नहीं किया, तो ये जो दिमाग में विचार रहते हैं ये भी आपके शरीर में वात और पित्त को काफ़ी ज़्यादा डिस्टर्ब करने वाले होते हैं। ठीक है, ये समझ रहे हो ये सारी चीज़ें। गुस्सा करना, गुस्सा करना भाई आपके शरीर में जितना वात और पित्त को बढ़ाता है उतना शायद ही, उतना मिर्ची खाने से आपका वात पित्त प्रकोप नहीं होता जितना आपका गुस्सा करने से होता है। यदि आप खुश होकर रेस्टोरेंट में बैठकर अच्छा खाना खा रहे हो ना, बढ़िया मस्त लजीज खाना खा रहे हो, घी तेल चिकनाई वाला, वो भी आपको नुकसान नहीं करेगा। लेकिन यदि आप घर पर सात्विक भोजन कर रहे हो कि बिल्कुल उसमें नमक मिर्च मसाले बिल्कुल कम है, लेकिन खाना खाते समय आपका दिमाग गुस्से में है, आपको गुस्सा आ रही है आपके सर्वेंट के ऊपर जिसने आपके लिए खाना बनाया है उसके ऊपर, या आपके घर के ऊपर, या ऑफिस के ऊपर, कलीग के ऊपर, कहीं पर भी आपको गुस्सा आ रही है, तो वही बिना नमक मिर्ची का भोजन भी आपके शरीर में वात और पित्त का प्रकोप करता है। गुस्सा आना आपके शरीर में वात और पित्त को ख़राब करने के लिए बहुत इंपॉर्टेंट रीज़न होता है। अब गुस्से के भी अलग-अलग टाइप होते हैं। कुछ लोग होते हैं जिनको बहुत ही विजुअल गुस्सा आ जाता है। विजुअल मतलब वो अपना गुस्सा निकाल देते हैं बाहर, उनको गुस्सा आ जाता है, वो चिल्ला लेते हैं, वो भड़क लेते हैं, वो उल्ट उटपटांग बातें बोल देते हैं, वो भी नुकसानदायक है, लेकिन वो कंपैरिजन में थोड़ा सा उनके खुद के लिए कम नुकसानदायक होता है। इस प्रकार का गुस्सा जो है ना, जो निकाल निकाल देते हैं, वो खुद के लिए कम नुकसानदायक है, दूसरे के लिए ज़्यादा नुकसानदायक है, क्योंकि फिर वो दूसरे का वात पित्त कफ बिगड़ जाता है उससे, ठीक है। लेकिन हाँ, ये गुस्से का एक टाइप है। लेकिन जो लोग गुस्सा अपने अंदर भरे रहते हैं, गुस्सा तो आ रहा है लेकिन उसको निकाल नहीं रहे, बॉस पे गुस्सा आया था लेकिन उसको सेटलमेंट करने के लिए कुछ किया नहीं, स्ट्रेस मैनेजमेंट करने के लिए कोई प्रयास किया नहीं, उस गुस्से को अंदर ही अंदर दबा के रखा। मैं ये नहीं बोल रही हूँ कि आप उस गुस्से को निकाल दो, आपको ज़रूरत है आप इस चीज़ को समझो कि गुस्सा आपको आए ही नहीं। प्रयास आपको इस चीज़ के लिए करना है कि आपको गुस्सा नहीं आए। गुस्सा को कंट्रोल करना कोई बीमारी का इलाज नहीं है। एक बार वो हो गया तो तो निकलेगा ही, या तो दूसरे पे निकलेगा या खुद पे निकलेगा। दूसरे पे निकलेगा तो दूसरे के बाद पित्त कफ बिगड़ बिगड़ जाएंगे, खुद पे निकलेगा तो खुद के बाद पित्त कफ बिगड़ जाएंगे। लेकिन गुस्सा यदि आ गया तो वो आपके शरीर में कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ प्रॉब्लम तो क्रिएट करेगा ही करेगा। तो बहुत ज़्यादा ज़रूरी है कि जिन लोगों को बहुत ज़्यादा गुस्सा आता है, जो गुस्सा बहुत ज़्यादा दूसरों के ऊपर करते हैं या फिर जिनको अंदर ही अंदर गुस्सा भरा रहता है और छोटी-छोटी बातों पे निकलता है, इन लोगों को भी वात और पित्त की प्रॉब्लम कंपैरिजन में कई गुना ज़्यादा होती है। जिन लोगों को भी ये सारे साइकोलॉजिकल डिसऑर्डर रहेंगे, वो खाने पीने से चाहे जितना मेंटेन कर लें, आपका वात पित्त कभी साम्यावस्था में नहीं आने वाला। आपको हमेशा कभी वात बढ़ेगा कभी पित्त बढ़ेगा। केवल दवाइयों के सहारे आप इसको थोड़ा सा कम कर पाओगे, थोड़ा सा मैनेज कर पाओगे। लेकिन जब तक आप अपनी इन ये जो साइकोलॉजिकल प्रॉब्लम है जो हो रही है कि हद से ज़्यादा गुस्सा आ रहा है, हद से ज़्यादा ओवर थिंकिंग कर रहे हो, भगवान राम को भी गुस्सा आता था, ठीक है, भगवान राम है उनको भी गुस्सा आता था, गुस्सा नहीं आता तो इतना बड़ा युद्ध कैसे करते, लेकिन उनका गुस्सा सिस्टमेटिक था, उनको पता है कब किस कंडीशन पे गुस्सा करना है। रावण पे गुस्सा कर रहे हैं लेकिन जो बगल में बैठा हुआ है उस पर गुस्सा नहीं कर रहे हैं ना, उससे तो मुस्कुरा के बात कर रहे हैं।
वो अपना गुस्सा कंट्रोल कर सकते थे और कंट्रोल करके उसको सही जगह पर सही तरीके से यूज़ करना जानते हैं, ठीक है। अब मैं ये नहीं बोल रही हूँ कि आप सब लोग भगवान राम बन जाओ, क्योंकि वो बन नहीं सकते भाई, वो तो भगवान है। लेकिन हमको सीखने की तो ज़रूरत है ना कि हम खुद भी उन सारी चीज़ों को सीखें, थोड़ा-थोड़ा सीखने का प्रयास करें। तो यदि आपको गुस्सा बहुत ज़्यादा आता है तो ये मत बोलो कि यार मेरा तो नेचर ही है, मुझे बहुत ज़्यादा गुस्सा आता है, वो नहीं काम करेगा। उसको, आ, उसका गुस्सा आने के कारण को समझिए, अदरवाइज़ आपका वात पित्त कफ बिगड़ेगा, ठीक है। ओवर थिंकिंग बहुत ज़्यादा हो रही है, रात में आप सोने के लिए जाते हो, दिमाग में विचार चलते रहते हैं, तो ये भी आपको प्रॉब्लम क्रिएट करेंगे, आपके वात और पित्त को बिगाड़ने का काम करेंगे। हद से ज़्यादा डिप्रेशन है, हद से ज़्यादा स्ट्रिक्ट लाइफ है, लाइफ में कोई इंजॉयमेंट नहीं करना चाहते, इंजॉयमेंट करते हो तो आपको लगता है कि आपने समय की बर्बादी कर दी, पैसे की बर्बादी कर दी, इस प्रकार से दिमाग में थॉट है कि कंटिन्यूसली मटेरियलिस्टिक चीज़ों के ऊपर भाग रहे हो, नौकरी के ऊपर भाग रहे हो, जॉब के ऊपर भाग रहे हो, तो भी आपके शरीर में वात पित्त कफ से रिलेटेड प्रॉब्लम होगी ही होगी। ये सारे कॉन्सेप्ट हमेशा क्लियर रखिए, क्योंकि वात और पित्त को बढ़ाने के लिए क्रोध, ईर्ष्या, राग, संताप, ये वाली चीज़ें होती हैं, ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होती हैं, यही मेनली कारण होते हैं। आयुर्वेद में पित्त प्रकोपक चीज़ों में सबसे पहली चीज़ ही बोली गई है संताप का होना। संताप का मतलब होता है ईर्ष्या, जैसे ईर्ष्या और गुस्सा दोनों का जो मिक्सचर बनेगा ना, किसी से जलन और गुस्सा, इन दोनों का जो मिक्सचर बनेगा ना उसको संताप कहते हैं। जब आप कुढ़ते हो किसी चीज़ को लेकर, तो ये जो कुढ़ना है ना, अंदर ही अंदर किसी चीज़ को लेकर कुढ़ना, ये आपके शरीर में पित्त को बढ़ाने के लिए सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है, सबसे बड़ा फैक्टर होता है। और जब पित्त बढ़ेगा तो आपके शरीर में ऑब्वियसली पित्तज व्याधियों को पैदा करेगा। ठीक उसी प्रकार से बहुत ज़्यादा सोचना, हद से ज़्यादा सोचना, ये आपके शरीर में वात को बढ़ाने के लिए मेन इंपॉर्टेंट कॉज होता है। तो यदि आप चाहते हो आपके शरीर में वात पित्त साम्यावस्था में रहे, तो केवल खाने के ऊपर फोकस नहीं करना है कि हम क्या खाएं क्या नहीं खाएं, मेंटल कंडीशन, दिमाग में क्या चल रहा है उसके ऊपर भी विचार करना उतना ही ज़रूरी है। चलिए आज के लिए इस वीडियो में इतना ही। नेक्स्ट वीडियो में आपसे मुलाकात होती है, तब तक के लिए stay healthy and be happy. Good bye.